श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, सावन का महीना भगवान भोलेनाथ के लिए अति प्रिय महीना माना गया है और सावन का महीना आते ही हर व्यक्ति झूम उठता है। हर व्यक्ति चाहता है कि भगवान भोलेनाथ और माता गौरी की आराधना करके वे जिंदगी के हर सुख को पाले। सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ के साथ साथ माता गौरी की भी आराधना पूजा की जाती है। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है और माता गौरी का दिन भी होता है, यानी सोमवार का दिन भगवान शिव और मंगलवार का मंगला गौरी यानी माता गौरी का दिन, माता पार्वती का दिन माना जाता है। सावन माह में हर एक दिन बहुत ही ज़्यादा पुण्यदायी होता है। इस महीने में पूरे विधि विधान के साथ भोले भंडारी को पूजा अर्चना करके आप भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। व्यक्ति की मनवांछित इच्छा तो पूरी होती ही है, साथ में जीवन में चल रहे कष्ट दुख का नाश होता है। श्रावण के महीने में आप भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए क्या करें और क्या नहीं करें, वह हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से कि किन चीज़ों को आप त्याग दें, किन चीज़ों की गलती ना करें, जिससे कि भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर ना बने। और भगवान भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए छोटे-छोटे उपाय भी बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर सुनिएगा, आपके बहुत काम आएगा। सावन में कुल चार सोमवार पड़ते हैं। हर सोमवार आपको व्रत करना है। अगर व्रत ना कर पाएँ तो भगवान भोलेनाथ की पूरी विधि विधान से पूजा करें। अगर आप पंचामृत से एक कलश जल से भगवान भोलेनाथ को स्नान करवाते हैं तो यह बहुत ही पुण्य फल की प्राप्ति देता है, साथ ही आपकी बीमारी दुखों का नाश करता है। भगवान भोलेनाथ पर बेलपत्र, धतूरा, भांग और पुष्प समर्पित अवश्य करने चाहिए। आंकड़े के पुष्प, धतूरे के पुष्प, धतूरे का फल और साथ ही अबीर, गुलाल, लाल चंदन, पीला चंदन, अष्टगंध, अक्षत जरूर समर्पित करने चाहिए। अगर भस्म आपको मिल जाए तो भस्म भी अवश्य समर्पित करें। साथ ही भगवान भोलेनाथ का पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए। भगवान भोलेनाथ की आराधना से आपको शक्ति भी प्रदान होती है। आपके जीवन में जो भी समस्याएं चल रही हैं उनसे लड़ने की क्षमता आपको प्रदान होगी। सभी दोष रोग मिटेंगे। साथ ही आप जिस भी मनवांछित इच्छा से भगवान को प्रसन्न करना चाहते हैं तो भगवान के मंदिर जाकर आप भगवान भोलेनाथ की आराधना करें। यदि मंदिर नज़दीक नहीं है तो आप घर में ही पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। पार्थिव शिवलिंग आप मिट्टी से बनाएं, बालू रेत से बनाएं, जैसे भी आपसे बने वैसा पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके आप भगवान भोलेनाथ की प्रत्येक सोमवार को, तीज को या फिर हड़तालिका तीज आती है, मंगला गौरी व्रत आता है और ऐसे कई व्रत हैं जो सावन के माह में आते हैं। प्रत्येक सोमवार के सोमवार आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें और उनकी पूजा करें। ऐसा करने से आपके समस्त दुख दूर होंगे। आप निसंतान हैं तो आपको संतान की प्राप्ति होगी और आपकी अगर शादी नहीं हुई है, विवाह नहीं हुआ है तो आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके भगवान भोलेनाथ पर उस शिवलिंग का निर्माण करते समय काली मिर्च पीसकर उस मिट्टी में मिला लें और उससे बालू रेत या फिर उसमें कुछ भी ऐसा मिला लें और फिर आप काली मिर्च ज़रूर मिलाएं पीस करके और उससे पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। निर्माण करने से पहले आपको एक बेलपत्र ज़रूर रखना है नीचे, उस पर ही आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। निर्माण करते समय इन बातों का अवश्य ध्यान रखें कि सबसे पहले भगवान शिवलिंग को जलाधारी का निर्माण नहीं करना है, सबसे पहले लिंग का निर्माण करें, फिर आप जलाधारी का निर्माण करें। फिर आपको भगवान भोलेनाथ की पंचामृत से और जैसे आपसे पूरी निष्ठा श्रद्धा से पूजा करते बने वैसे आप पूजा करें। और पार्थिव शिवलिंग का निर्माण अगर आप करते हैं तो रात्रि होने से पहले ही उसका विसर्जन कर दिया जाए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। सावन के पहले सोमवार को महामायाधारी भगवान शिव की आराधना की जाती है। दूसरे सोमवार को महाकालेश्वर शिव की विशेष रूप से पूजा की जाती है। तीसरे सोमवार को अर्धनारीश्वर शिव का पूजन किया जाता है और चौथे सोमवार को तंत्रेश्वर शिव की विशेष पूजा की जाती है। अगर आप साधारण रूप से पूजा करना चाहते हैं तो भगवान को किसी भी स्वरूप में, देखिए हर कंकर में शंकर समाया है, किसी भी रूप में आप पूजा कर सकते हैं। सावन के महीने में नियमित रूप से हर सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद में साफ सुथरे वस्त्र पहनकर आप शिव मंदिर जाएं या घर में पूजा करें, लेकिन देसी घी का दीपक जरूर प्रज्वलित करें और साथ ही माता पार्वती की भी विशेष रूप से पूजा करें। भोलेनाथ के साथ साथ माता पार्वती की भी पूजा की जाती है। हर सावन माह में जितने भी मंगलवार पड़ते हैं उसमें मंगला गौरी की पूजा की जाती है। मंगला गौरी के व्रत का वीडियो हम अलग से बना रहे हैं, आपको हमारे चैनल पर ज़रूर मिल जाएगा वह वीडियो, उसे ज़रूर देखिएगा। मंगला गौरी व्रत को किस विधि से करना चाहिए और उसमें क्या नियम होते हैं वो भी हम आपको बताने वाले हैं। सावन के माह में माता पार्वती के साथ साथ भगवान भोलेनाथ पर भी बेलपत्र जरूर अर्पित करना चाहिए। साथ ही नीले, लाल और कमल के पुष्प भी अर्पित करने चाहिए। बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि चीज़ों से भगवान का अभिषेक करना चाहिए। दर्शकों, और भी उपाय हैं और भी नियम हैं जो हम एक वीडियो में नहीं बता पाएंगे, आप अगले वीडियो को ज़रूर देखिएगा।
इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अधिक से अधिक फैमिली दोस्तों तक पहुंचा दीजिए ताकि और भी लोग इस उपाय को कर पाएँ। दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।